पांचवा भाग, समुद्र तट पर। सवेरे उठते ही नवकुमार सहज ही उस कुटी से बाहर निकलकर घर की राह खोजने के लिए व्यस्त होने लगे। विशेषतः इस कापालिक का साथ किसी प्रकार भी उन्हें उचित न जान पड़ा। फिर भी इस पथहीन जंगल से निकल ही कैसे सकते हैं? कापालिक अवश्य ही राह जानता है। क्या पूछने से बता न देगा? विशेषतः अभी जहाँ तक देखा गया है, कापालिक ने उनके प्रति कोई शंका सूचक आचरण नहीं किया है। फिर वह इतना क्यों डरते हैं? इधर कापालिक ने मना किया है कि जब तक फिर हमसे मुलाकात न हो, इस कुटी से कहीं न जाना। हो सकता है उसकी आज्ञा न मानने से उसके क्रोध का भाजन बनना पड़े। नवकुमार ने सुन रखा है कि कापालिक असाध्य कार्य कर सकते हैं। अतः ऐसे पुरुष की आज्ञा का उल्लंघन करना अनुचित है। इस तरह सोच विचार कर अंत में कापालिक की कुटी में ही रहने का निश्चय किया। लेकिन धीरे धीरे तीसरा प्रहर आ गया। फिर भी कापालिक न लौटा। एक दिन पहले का उपवास और इस समय तक का अनशन नवकुमार की भूख फिर प्रबल हो उठी। कुटी में जो कुछ फल मूल था, वह पहले ही समाप्त हो चुका था। अब खाने के लिए फल मूल खोजे बिना काम नहीं चल सकता। बिना फल की खोज किए काम नहीं चलता, कारण भूख भयानक रूप से उमड़ चली थी। शाम के होने में जब थोड़ा समय रह गया तो अंत में फल की खोज में नवकुमार को बाहर निकलना ही पड़ा। नवकुमार ने फल की खोज में समीप के सारे स्तूपों का चक्कर लगाया। जो एक दो वृक्ष इस बालू पर उगे थे, उनसे एक तरह के बादाम के जैसा फल मिला। खाने में वह फल बहुत ही मीठा था, अतः नवकुमार ने भर पेट उसे ही खाया। उस भाग में बने हुए बालू के स्तूप थोड़ी ही तादाद में थे। अतः थोड़े से परिश्रम से ही नवकुमार उसे पार कर गए। इसके बाद ही वह बालू से खाली घने जंगल में जा पड़े। जिन लोगों ने इस तरह के जंगल का चक्कर किया है, वे जानते हैं कि ऐसे जंगल में थोड़ा घुसते ही लोग राह भूल जाते हैं। वही हाल नवकुमार का भी हुआ। थोड़ी दूर जाते ही उन्हें इस बात का ध्यान न रहा कि वह कुटी को किस दिशा में छोड़ आए हैं। गंभीर समुद्र का गर्जन उन्हें सुनाई पड़ा। वह समझ गए कि निकट ही समुद्र है। इसके बाद ही वे उस जंगल से बाहर हुए और सामने ही विशाल समुद्र दिखाई दिया। अनंत विस्तृत नीला मंडल सामने देखकर नवकुमार को अपार आनंद प्राप्त हुआ। रेतीले समुद्र तट पर जाकर वह बैठ गए। सामने फेनिल नील अनंत समुद्र था।
दोनों के पीछे जितनी दूर तक दृष्टि जाती है, उतनी ही दूर तक उछलती लहरों की अनुमानित रेखा, टीलों के समान गुथे हुए फूलों की माला की तरह वह सफ़ेद फेनिल रेखा बर्फीले किनारे पर बिखर रही है। ऐसा लग रहा था सोने के कुंडल से सजी धरती के उपयुक्त सोने से भरे नीले जल के बीच में भी बहुत से स्थानों पर फेन रहित लहरें टूट रही थी। यदि कभी तीव्र वायु को उठाना संभव हो कि उसके वेग से नक्षत्रमाला हजारों स्थानों से अपने स्थान से अलग होकर नीले आकाश में कांपता रहे, तभी उस सागर की लहरों के रंग का पागलपन का स्वरूप दिखाई पड़ सकता है। इस समय सूर्य के अस्त होते हुए मृदुल किरणों में नीले जल का एक एक अंश सोने के द्रव रूप की तरह झलझला रहा था। बहुत दूर किसी यूरोपीय व्यापारी का जहाज सफेद डैने फैलाए किसी वृहत पक्षी की तरह सागर वक्ष पर दौड़ा चला जा रहा था। नवकुमार को उस समय इतना ज्ञान न था कि वह समुद्र के किनारे बैठकर कितनी देर तक सागर सौंदर्य निरखते रह गए। इसके बाद ही एकाएक सांझ के धुंधलके हल्का अंधेरा सागर वक्ष पर आ पहुंचा। अब नवकुमार को होश हुआ कि आश्रय का स्थान खोज लेना होगा। यह ख्याल आते ही नवकुमार एक ठंडी सांस लेकर उठ खड़े हुए। ठंडी सांस उन्होंने क्यों ली, कहा नहीं जा सकता। उठकर वह समुद्र की तरफ से पलटे। ज्यों ही वह पलटे, वैसे ही उन्हें सामने एक अपूर्व मूर्ति दिखाई दी। उस गंभीर शोर मचाते समुद्र के तट पर विस्तृत बालू का भूमि पर संध्या की अस्पष्ट आभा में एक अपूर्व रमणी मूर्ति है। केश चोटी में समेटे हुए, रेंगते से एक साथ बंधे हुए फैली हुई अग्नि की भांति केश भार। उसके ऊपर देह रत्न मानो चित्रपट के ऊपर चित्र सजा हो। चेहरे को केशों ने ढक लिया था, जिसके कारण चेहरा पूरी तरह से प्रकाश पा नहीं रहा था। फिर भी बादलों के अंदर से निकलने और झांकने वाले चंद्रमा की तरह वही चेहरा स्निग्ध उज्जवल रोशनी दिखा रहा था। विशाल आंखें, स्थिर तिरछी दृष्टि, अत्यधिक कोमल, गंभीर और ज्योतिर्मय थी, और वह आंखें भी इस सागर जल पर कोमल चंद्रमा की परछाई की तरह खेल रहा था। बिखरी केश राशि ने कंधों और बाहुओं को एकदम ढक लिया था। कंधा तो बिल्कुल दिखाई ही नहीं पड़ता था। युवा बाहों की निर्मलता कुछ कुछ झलक रही थी। रंग खिले हुए आधे चांद की चांदनी का सा था। घने काले भौरे जैसे बाल थे। इन दोनों रंगों के परस्पर शांति ध्येय से वह अपूर्व छटा दिखाई पड़ रही थी जो उस सागर तट पर आधी उज्जवल रोशनी में ही दिखाई पड़ सकती है, दूसरी जगह नहीं।
स्त्री देह उस पर निर्वस्त्र, ऐसी ही वह मोहिनी मूर्ति थी। अकस्मात ऐसे दुर्गम जंगल में ऐसी देव मूर्ति देखकर नवकुमार निस्पंद और आश्चर्यचकित हो रहे थे। उनके मुँह से वाणी न निकली। केवल एक टक देखते रह गए। वह रमणी भी स्पंदनहीन, अपलक आँखों से एक टक नवकुमार को देखती रह गई। दोनों की दृष्टि में भेद यह था कि नवकुमार की दृष्टि में आश्चर्य की भंगिमा थी और युवती की दृष्टि में ऐसा कोई लक्षण न था, वरन उसकी दृष्टि स्थिर थी। फिर भी उस दृष्टि में आवेश था। इस तरह उस अनंत समुद्र के तट पर यह दोनों प्राणी बहुत देर तक ऐसी ही अवस्था में खड़े रहे। बहुत देर बाद युवती के गले से आवाज़ सुनाई पड़ी। बड़ी ही मीठी वाणी और सुरीले स्वर से उसने पूछा, पथिक, तुम राह भूल गए हो? इस कंठ स्वर के साथ साथ नवकुमार की हृदय की वीणा बज उठी। विचित्र हृदय की गति समय समय पर इस प्रकार लयहीन हो जाती है कि चाहे जितना भी यत्न किया जाए, वापस मिलती नहीं। एक स्वर भी नहीं होती। किंतु एक ही शब्द में रमणी गले से उत्पन्न स्वर से वह संशोधित हो जाता है। सब तार लय विशिष्ट सुरीले हो जाते हैं। मनुष्य जीवन में उस क्षण में ही सुखमय संगीत बहता जान पड़ने लगता है। नवकुमार के कानों में भी ऐसे ही सुख संगीत का प्रवाह बह गया। पथिक, तुम राह भूल गए हो? यह ध्वनि नवकुमार के कानों में पहुँची। इसका क्या अर्थ है? क्या उत्तर देना होगा? नवकुमार कुछ भी समझ न सके। वह ध्वनि मानो खुशी से कंपित होकर नाचने लगी। मानो पवन में वह ध्वनि लहराने लगी। वृक्षों के पत्तों तक में वह ध्वनि बिखर गई। इसके सामने मानो सागर का शोर मंद पड़ गया। सागर मतवाला, वसंतकाल, पृथ्वी सुंदरी, युवती सुंदरी, ध्वनि भी सुंदर। हृदय के तारों में सौंदर्य की लय उठने लगी। युवती ने कोई उत्तर न पाकर कहा, मेरे साथ आओ। यह कहकर वह तरुणी चली। उसकी कदमों के निशान न होते थे। वसंत काल की मंद वायु से चालित सफ़ेद बादल की तरह वह धीरे धीरे अदृश्य रूप से कदम रखते हुए चली। नवकुमार मशीन की पुतली की तरह साथ चले। राह में एक छोटा सा वन घूमकर जाना पड़ा। वन की आड़ में जाने पर फिर सुंदरी दिखाई न दी। वन का चक्कर लगा लेने पर नवकुमार ने देखा कि सामने ही वह कुटी है। भाग छह, kapalik के साथ।
नवकुमार कुटी में प्रवेश कर दरवाज़ा बंद करते हुए अपनी हथेली पर सर झुकाकर बैठ रहे। बहुत देर बैठ रहे। शीघ्र माथा ना उठाया। यह कौन थी? देवी या मनुष्य या कापालिक की माया मात्र? नवकुमार निस्पंद अवस्था में हृदय में ऐसे ही विचार करते बैठे रहे। वह कुछ भी समझ न सके। वह अनमने थे, इसीलिए एक विशेष बात पर ध्यान न दे सके। उस कुटी में उनके आने से पहले ही एक लकड़ी जल रही थी। इसके बाद काफ़ी रात बीतने पर उन्हें ख्याल हुआ कि अभी तक साय संध्या आदि से वह निवृत्त नहीं हुए और फिर जल की असुविधा का ध्यान कर उस ख्याल से मुक्त हुए तो उन्हें दिखाई दिया कि कुटी में केवल लकड़ी ही नहीं जल रही है, वरन चावल आदि खाने का सामान भी एक जगह रखा हुआ है। इस सामान को देखकर नवकुमार चकित न हुए। मन में सोचा, अवश्य ही यह कापालिक द्वारा रखा गया है। इसमें आश्चर्य की ही कौन सी बात है? शस्यम च गृहमागतम, बुरी बात तो नहीं है। भोज्यम च उदरागतम, कहने से और भी स्पष्ट समझ में आ सकता। नवकुमार भी इस चीज़ का महात्म्य ना जानते हो ऐसी बात नहीं। संक्षेप में साय कृत्य समाप्त करने के बाद चावल को कुटी में रखी हुई एक हांडी में पकाकर नवकुमार ने डट कर भोजन कर लिया। दूसरे दिन सवेरे चर्मशैया परित्याग कर नवकुमार समुद्र तट की तरफ़ चले। एक दिन पहले अनुभव हो जाने के कारण आज राह पहचान लेने में विशेष कष्ट नहीं हुआ। प्रातः कृत्य समाप्त कर प्रतीक्षा करने लगे। किसकी प्रतीक्षा कर रहे थे? पहले दिन वाली मायावनी आज फिर आएगी। यह आशा नवकुमार के हृदय में कितनी प्रबल थी, यह तो नहीं कहा जा सकता। लेकिन इस आशा का त्याग वह न कर सके और उस जगह को भी छोड़ न सके। लेकिन काफ़ी दिन चढ़ने पर भी वहाँ कोई न आया। अब नवकुमार उस स्थान पर चारों तरफ़ घूमकर टहलने लगे। उनकी जाँच पड़ताल व्यर्थ थी। मनुष्य से मिलने का चिन्ह मात्र भी वहाँ न था। इसके बाद फिर लौटकर उस स्थान पर आ बैठे। सूर्य धीरे धीरे अस्त हो गए। अंधकार बढ़ने लगा। अंत में हताश होकर नवकुमार कुटी में वापस आए। कुटी में वापस आकर नवकुमार ने देखा कि कापालिक कुटी में निशब्द बैठा हुआ है। नवकुमार ने पहले स्वागत जिज्ञासा की, लेकिन कापालिक ने इसका कोई उत्तर न दिया। नवकुमार ने पूछा, अब तक प्रभु के दर्शन से मैं क्यों वंचित रहा? कपालिक ने उत्तर दिया, अपने व्रत में नियुक्त था। नवकुमार ने घर लौटने की इच्छा प्रकट की। उन्होंने कहा, ना तो मैं राह ही पहचानता हूँ और ना मेरे पास राह खर्च ही है। प्रभु के दर्शन से बताया हुआ रास्ता सूझेगा, इसी आशा में हूँ।
kapalik ने इतना ही कहा, मेरे साथ आओ। यह कहकर वह उदास हृदय से उठ खड़ा हुआ। घर लौटना आसान हो सकेगा, इसी आशा से नवकुमार भी साथ हो लिए। उस समय तक भी संध्या का पूरा अंधकार फैला न था। हल्की रोशनी थी। एकाएक नवकुमार की पीठ पर किसी कोमल हाथ का स्पर्श हुआ। उन्होंने पलटकर जो देखा, उससे वह अवाक हो रहे। वही ऊँची बंधी हुई घनी केश राशि वाली वन्य देवी की मूर्ति सामने थी। एकाएक कहाँ से यह मूर्ति उनके पीछे आ गई? नवकुमार ने देखा कि रमणी मुँह पर उंगली रखकर इशारा कर रही है। वह समझ गए कि रमणी बात करने को मना कर रही है। मना करने का मतलब भी न था। नवकुमार क्या कहते? वह आश्चर्य से खड़े रह गए। kapalik यह सब कुछ देख नहीं सका था। वह क्रमशः आगे ही बढ़ता गया। उसकी थोड़ी दूर बाहर जाने पर युवती ने जैसे ही धीमे स्वर में कुछ कहा, नवकुमार के कानों में उन शब्दों ने प्रवेश किया। यह शब्द थे, कहाँ कहाँ जाते हो? न जाओ, लौटो, भागो। यह बात कहने के साथ साथ युवती धीरे से खिसक गई। जवाब सुनने के लिए वह खड़ी न रही। नवकुमार पहले तो कुछ परेशान से खड़े रहे, इसके बाद बेचैन इसलिए हुए कि वह युवती किधर खिसक गई। मन में सोचने लगे, ये कैसी माया है? या मेरा भ्रम है? जो बात सुनाई दी वह आशंका सूचक है, लेकिन वह आशंका किस बात की है? तांत्रिक सब कुछ कर सकता है, तो क्या भागना चाहिए? लेकिन भागने की जगह कहाँ है? नवकुमार ऐसी ही चिंता कर रहे थे। ऐसे में उन्होंने देखा कि kapalik उन्हें अपने पीछे न पाकर लौट रहा है। kapalik ने कहा, देर क्यों करते हो? जब मनुष्य अपना कर्तव्य कुछ दृढ़ नहीं किए रहता तो वह जिस कार्य के लिए पहले बुलाया जाता है उसे ही करता है। kapalik द्वारा पुनः बुलाए जाने पर बिना कोई विरोध किए ही नवकुमार उसके पीछे चल पड़े। कुछ दूर जाने के बाद सामने एक मिट्टी की दीवार की कुटी दिखाई दी। उसे कुटी भी कहा जा सकता है और छोटा घर भी कहा जा सकता है, किंतु इससे हमारा कोई मतलब नहीं। इसके पीछे ही रेतीला समुद्र तट है। घर के बगल से वह kapalik नवकुमार को लेकर चला। ऐसे ही समय तीर की तरह वही युवती फिर से एक बाजू से दूसरी बाजू निकल गई। जाते समय फिर कहा, अब भी भागो, क्या तुम नहीं जानते बिना नरमांस के तांत्रिक की पूजा नहीं होती? नवकुमार के माथे पर पसीना आ गया। दुर्भाग्यवश युवती की यह बात kapalik के कानों में पहुँच गई। उसने कहा, कपाल कुंडले।
यह स्वर नवकुमार के कानों में बादलों के गर्जन की तरह गूंजने लगा, लेकिन Kapal kundala ने इसका कोई उत्तर न दिया। अब kapalik नवकुमार का हाथ पकड़कर ले जाने लगा। मनुष्य के हाथों का स्पर्श होते ही नवकुमार की देह की नसों का रक्त दूने वेग से बहने लगा। लुप्त साहस एक बार नवकुमार में फिर आ गया। नवकुमार ने कहा, हाथ छोड़िए। kapalik ने कोई उत्तर न दिया। नवकुमार ने फिर पूछा, मुझे कहाँ ले जाते हैं? पूजा के स्थान में। क्यों? वध के लिए। यह सुनते ही बड़ी तेज़ी के साथ नवकुमार ने अपना हाथ खींचा। जिस बल से उन्होंने अपना हाथ खींचा था, उससे यदि कोई सामान्य जन होता तो हाथ बचा लेना तो दूर रहा, वह गिर पड़ता। लेकिन kapalik का शरीर भी ना हिला। नवकुमार की कलाई kapalik के हाथ में ही रह गई। नवकुमार के हाथ की हड्डी मानो टूटने लगी। खिंचता हुआ नवकुमार kapalik के साथ साथ जाने लगा। रेतीले मैदान के बीचों बीच पहुँचने पर नवकुमार ने देखा कि वहाँ भी लकड़ी का कुंदा जल रहा था। उसके चारों तरफ़ तांत्रिक पूजा का सामान फैला हुआ है। उसमें नरकपाल पूर्ण जल भी है, लेकिन शव नहीं है। नवकुमार ने अनुमान किया कि उन्हें ही शव बनना पड़ेगा। कितनी ही लता की सूखी हुई कठिन डालियाँ वहाँ लाकर पहले से ही रखी हुई थी। kapalik ने उसके द्वारा नवकुमार को दृढ़तापूर्वक बांधना शुरू किया। नवकुमार ने पूरी शक्ति के साथ बल लगाया, लेकिन बल लगाना व्यर्थ हुआ। उन्हें विश्वास हो गया कि इस उम्र में भी kapalik मस्त हाथी जैसा बल रखता है। नवकुमार को ज़ोर लगाते देखकर kapalik ने कहा, मूर्ख, किस लिए ज़ोर लगाता है? तेरा जन्म आज सार्थक हुआ। भैरवी पूजा में तेरा मांस पिंड अर्पित होगा। इससे ज़्यादा तेरा और क्या सौभाग्य हो सकता है? kapalik ने नवकुमार को खूब कसकर बांधकर छोड़ा रखा। इसके बाद वह वध के पहले की प्राथमिक पूजा में लग गया। तब तक नवकुमार बराबर अपने बंधन को तोड़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन वह सूखी लताएँ गजब की मज़बूत थीं। बंधन बहुत दृढ़ था। मृत्यु अवश्य होगी। नवकुमार ने अंत में इष्ट देव के चरणों में ध्यान लगाया। एक बार जन्मभूमि की याद आई, अपना सुखमय आवास याद आया। एक बार बहुत दिनों से अव्यक्त माता पिता का स्नेहमय चेहरा याद आया और दो एक बूंद आँसू ढुलक कर रेती पर गिर पड़े। kapalik प्राथमिक पूजा समाप्त कर खड़ग लेने के लिए अपने आसन से उठ खड़ा हुआ, लेकिन जहाँ उसने खड़ग रखा था वहाँ वह न मिला। आश्चर्य! kapalik कुछ विस्मित हुआ, कारण उसे पूरी तरह याद था कि शाम को उसने खड़ग को यथास्थान रख दिया था।
फिर जगह भी नहीं बदली, तब कहाँ गया? कापालिक ने इधर उधर खोजा, लेकिन वह कहीं न मिला। तब उसने पूर्व कुटी की तरफ़ पलटकर ज़ोर से Kapal kundala को पुकारा, लेकिन बार बार बुलाए जाने पर भी Kapal kundala ने कोई उत्तर न दिया। कापालिक की आँखें लाल और भौहें टेढ़ी पड़ गईं। वह तेज़ी से कदम बढ़ाता हुआ घर की तरफ़ बढ़ा। मौका पाकर एक बार नवकुमार ने फिर छुटकारे के लिए बहुत ज़ोर लगाया, लेकिन व्यर्थ। ऐसे ही समय बालू के ऊपर बहुत ही समीप पैर की ध्वनि हुई। यह ध्वनि कापालिक की न थी। नवकुमार ने नज़र घुमाकर देखा, वही मोहिनी Kapal kundala थी। उसके हाथों में खड़क झूल रहा था। Kapal kundala ने कोई उत्तर न दिया। नवकुमार ने फिर पूछा। Kapal kundala ने कहा, चुप, बात न करना। खड़ग मेरे पास ही है, चोरी कर रखी है। यह कहकर Kapal kundala शीघ्रता पूर्वक नवकुमार के बंधन काटने लगी। पलक झपकते उसने उन्हें मुक्त कर दिया और बोली, भागो, मेरे पीछे आओ, राह दिखा देती हूँ। यह कहकर Kapal kundala तीर की तरह राह दिखाती आगे दौड़ी। नवकुमार ने भी उसका पीछा किया। भाग सात। खोज में। इधर कापालिक ने घर में कोना कोना खोजा, लेकिन न तो खड़ग मिला और न Kapal kundala ही दिखाई दी। अतः वह संदेह में भरा हुआ फिर वापस आया। वहाँ पहुंचकर उसने देखा कि वहाँ नवकुमार नहीं है। इससे उसे बड़ा अचरज हुआ। एक क्षण बाद ही निगाह कटी हुई लताओं पर गई। अब स्थिति को भांप कर कापालिक नवकुमार की खोज में लगा, लेकिन घोर जंगल में भागने वाला किस राह से किधर गया है, यह जान लेना बहुत ही कठिन है। अंधकार के कारण किसी को राह भी नहीं दिखाई दे सकती। अतः वह आवाजों को साध कर पहले इधर उधर भटका, लेकिन हर समय कंठ ध्वनि भी सुनाई पड़ती न थी। अतएव चारों तरफ़ देख सकने के लिए वह पास के ही एक बलियाड़ी के शिखर पर चढ़ गया। कापालिक एक बाजू से चढ़ा था, किंतु उसे यह मालूम नहीं था कि वर्षा के कारण पानी ने बहकर उसके दूसरे बाजू को प्राय गला दिया है। शिखर पर चढ़ाई करने के कारण वह गला हुआ ढूहा भार पाकर बड़े ज़ोर के शब्द के साथ गिरा। गिरने के समय उसके साथ ही पर्वत शिखर पर चढ़े भैंसे की तरह कापालिक भी गिरा। भाग आठ। आश्रम में। उस अमावस्या की घोर अंधेरी रात में दोनों ही जन एक सांस से दौड़ते हुए वन के अंदर से भागे। जंगल के रास्ते से नवकुमार अनजाना था। केवल साथ चलती हुई युवती के साथ उसके पीछे पीछे जाने के अतिरिक्त दूसरा उपाय न था। लेकिन अंधेरी रात में जंगल में हर समय युवती का पीछा करना कठिन है। कभी युवती एक तरफ़ जाती थी तो नवकुमार दूसरी तरफ़। अंत में युवती ने कहा, मेरा आंचल पकड़ लो।
अतः नवकुमार रमणी का आंचल पकड़ कर चले। बहुत दूर जाने पर वह लोग क्रमशः धीरे धीरे चले। अंधेरे में कुछ दिखाई न पड़ता था। केवल नक्षत्र लोक में अस्पष्ट बालू का टीले का शिखर झलक जाता था और जुगनुओं के प्रकाश से लक्ष्य का अंदाज़ा होता था। Kapal kundala इस तरह पथिक को लिए हुए घने जंगल में पहुँची। उस समय रात के दो पहर बीत चुके थे। जंगल के अंदर अंधकार में एक देवालय का अस्पष्ट चूड़ा दिखाई पड़ रहा था। उसकी प्राचीर सामने थी। प्राचीर से लगा हुआ एक गृह था। Kapal kundala ने प्राचीर द्वार के निकट होकर खटखटाया। बारंबार खटखटाने पर भीतर से एक व्यक्ति ने कहा, कौन? Kapal kundala है क्या? Kapal kundala बोली, दरवाज़ा खोलो। उत्तर देने वाले ने आकर दरवाज़ा खोला। जिस व्यक्ति ने आकर दरवाज़ा खोला, वह देवालय की पुजारिन या स्वामिनी थी। उसकी उम्र कोई पचास वर्ष के लगभग होगी। Kapal kundala ने अपने हाथों द्वारा उस वृद्धा की गंजी खोपड़ी अपने पास खींचकर कान में अपने साथी के बारे में कुछ कह दिया। वह पुजारिन बहुत देर तक हथेली पर गाल रखे चिंता करती रही। अंत में उसने कहा, बात सहज नहीं है। महापुरुष यदि चाहे तो सब कुछ कर सकता है। फिर भी माता की कृपा से तुम्हारा अमंगल ना होगा। वह व्यक्ति कहाँ है? Kapal kundala ने कहा, आओ, और कहकर नवकुमार को बुलाया। नवकुमार आड़ में खड़े थे। बुलाए जाने पर घर के अंदर आए। अधिकारी ने उनसे कहा, आज यहीं छिप रहो। कल सवेरे तुम्हें मेदिनीपुर की राह पर छोड़ आऊँगी। क्रमशः बात ही बात में मालूम हुआ कि अब तक नवकुमार ने कुछ खाया नहीं है। अधिकारी द्वारा भोजन का आयोजन करने पर नवकुमार ने इनकार कर कहा कि केवल विश्राम की आवश्यकता है। अधिकारी ने अपने रसोई घर में नवकुमार के सोने का इंतज़ाम कर दिया। नवकुमार के सोने की कोशिश करने पर Kapal kundala समुद्र तट पर पुनः लौट जाने की तैयारी करने लगी। इस पर अधिकारी ने Kapal kundala के प्रति स्नेह दृष्टिपात कर कहा, न जाओ, थोड़ा ठहरो, एक भिक्षा है। क्या? जब से तुम्हें देखा है, बेटी कहकर समझा और पुकारा है। माता के पैर की शपथ खाकर कहती हूँ कि माता से बढ़कर मैंने तुम्हें स्नेह दिया है। मेरी याचना की अवहेलना तो न करोगी? न करूँगी। मेरी भिक्षा है कि अब तुम वहाँ लौट कर न जाओ। क्यों? जाने से तुम्हारी रक्षा न होगी। यह तो मैं भी जानती हूँ। तो फिर आज क्यों पूछती हो? न जाऊँगी तो कहाँ रहूँगी? इसी पथिक के साथ देशांतर चली जाओ। Kapal kundala चुप रह गई। बेटी, क्या सोचती हो?
जब तुम्हारा शिष्य आया था तो तुमने कहा था कि युवती का इस प्रकार युवा पुरुष के साथ जाना उचित नहीं। अब जाने को क्यों कहती हो? उस समय तुम्हारी मृत्यु की आशंका नहीं थी। विशेषतः जिस सदुपयोग की संभावना थी, वह अब हो सकेगा। आओ, माता की अनुमति ले आए। यह कहकर अधिकारी ने दीपक हाथ में लिया तथा जाकर माता के मंदिर का दरवाज़ा खोला। Kapal kundala भी उनके साथ गई। मंदिर में आदम कद कराल काली मूर्ति स्थापित थी। दोनों ने भक्तिपूर्वक प्रणाम किया। अधिकारी ने आचमन कर पुष्प पात्र से एक अच्छिन्न बिल्व पत्र लेकर मंत्र पूरा किया और उसे प्रतिमा के पैरों पर संस्थापित कर उसकी तरफ़ देखती रही। थोड़ी देर बाद अधिकारी ने Kapal kundala की तरफ़ देखकर कहा, बेटी, देखो, माता ने अर्घ्य ग्रहण कर लिया। बिल्वपत गिरा नहीं। जिस मनौती से मैंने अर्घ्य चढ़ाया था, उसमें अवश्य मंगल है। तुम इस पथिक के साथ निसंकोच यात्रा करो। लेकिन मैं विषयी लोगों का चरित्र जानती हूँ। तुम यदि इसके साथ ऐसे ही जाओगी तो यह व्यक्ति अपरिचित युवती को साथ लेकर लोगों के बीच जाने में लज्जित होगा। तुमसे भी लोग घृणा करेंगे। तुम कहती हो कि यह व्यक्ति ब्राह्मण संतान है। इसके गले में यज्ञोपवीत भी दिखाई पड़ता है। यह यदि तुम्हें विवाह करके ले जाए तो मंगल है, अन्यथा मैं भी तुम्हें इसके साथ जाने को कह नहीं सकती। विवाह? यह शब्द बड़े ही धीमे स्वर में Kapal kundala ने कहा। विवाह का नाम तो तुम लोगों के मुँह से सुना करती हूँ, किंतु विवाह किसे कहते हैं, मैं नहीं जानती। क्या करना होगा? अधिकारी ने मुस्कुरा कर कहा, विवाह ही स्त्रियों के लिए धर्म का एकमात्र सीढ़ी है, इसीलिए स्त्री को सहधर्मिणी कहते हैं। जगन माता भी भगवान शिव की विवाहिता हैं। अधिकारी ने सोचा कि सब समझा दिया। Kapal kundala ने मन में समझा कि सब समझ लिया। बोली तो ऐसा ही हो, किंतु उन्हें त्याग कर जाने का मेरा मन नहीं करता है। उन्होंने kapalik ने इतने दिनों तक मेरा संरक्षण किया है। किस लिए इतने दिनों तक संरक्षण किया यह तुम नहीं जानती? तुम नहीं जानती कि बिना स्त्री का सतीत्व नाश किए तांत्रिक क्रिया पूर्ण नहीं होती। मैंने तंत्र शास्त्र पढ़ा है। माता जगदम्बा जगत की माता है। ये ही सती का सतीत्व सतियों प्रधान है। ये सतीत्व नाश वाली पूजा कभी ग्रहण नहीं करती, इसीलिए मैं महापुरुष की अप्राप्य साधना कर रही हूँ। तुम यदि भागोगी तो कभी कृतघ्न ना कहाओगी। अब तक सिद्धि का समय उपस्थित नहीं हुआ है, केवल इसीलिए तुम्हारी रक्षा हुई है।
आज तुमने जो कार्य किया है, उसमें प्राणों की भी आशंका है। इसलिए कहती हूँ कि मातेश्वरी भवानी की भी ऐसी ही आज्ञा है। अतएव जाओ। मैं अपने यहाँ यदि रख सकती तो अवश्य रख लेती। लेकिन तुम तो जानती हो इसका कोई भरोसा नहीं है। तो विवाह ही हो जाए। यह कहकर दोनों मंदिर से बाहर निकली। एक कमरे में Kapal kundala को बैठाकर अधिकारी पुजारिन ने नवकुमार की शैया के पास जाकर सिरहाने बैठकर उससे पूछा, महाशय, सो रहे हैं क्या? नवकुमार को नींद आ नहीं रही थी। अपनी दशा का ध्यान आ रहा था। बोले, जी नहीं। महाशय, परिचय लेने के लिए एक बार आई हूँ। आप ब्राह्मण हैं? जी हाँ। किस श्रेणी के हैं? राढ़िए। हम लोग भी राढ़ देशीय हैं। उत्कल ब्राह्मण का ख्याल न कीजिएगा। वंश में कुलाचार्य, फिर भी इस समय माता के पदाश्रम में हूँ। महाशय का नाम? नवकुमार शर्मा। निवास? सप्तग्राम। आपका गोत्र? बंधे घटी। कितनी शादियाँ की हैं? केवल एक। नवकुमार ने सारी बातें खोलकर नहीं कही। वास्तव में एक भी स्त्री न थी। उन्होंने राम गोविंद घोष की कन्या के साथ शादी की थी। शादी के बाद कुछ दिनों तक पद्मावती पिता के घर रही। बीच बीच में ससुराल भी आती थी। जब उसकी उम्र तेरह वर्ष की हुई तो उसी समय उसके पिता सपरिवार पुरुषोत्तम दर्शन के लिए गए। उस समय पठान लोग अकबर बादशाह द्वारा बंगाल से विस्थापित होकर सदल बल उड़ीसा में थे। उनके दमन के लिए अकबर द्वारा यथोचित यत्न हो रहा था। जब राम गोविंद घोष उड़ीसा से वापस होने लगे तो उस समय दोनों दलों में युद्ध शुरू हो गया। अतः घर लौटते समय वह सपरिवार पठानों के हाथ पड़ गए। पठान उस समय विवेक शून्य असभ्य हो रहे थे। वह लोग निरपराधी पथिकों के प्रति अर्थ के लिए बल प्रकाश करने लगे। राम गोविंद जरा कड़वे मिजाज के थे। पठानों को गाली आदि दे बैठे। इसका फल यह हुआ कि वह लोग गिरफ़्तार कर लिए गए। अंत में घोष महाशय को जब अपना धर्म परित्याग करना पड़ा तो कैद से छुटकारा मिला। इस तरह राम गोविंद सपरिवार प्राण लेकर घर तो अवश्य आए, किंतु विधर्मी मुसलमान होने के कारण आत्मीय जन द्वारा बहिष्कृत हो गए। उस समय नवकुमार के पिता जीवित थे, अतः उन्हें भी जाति से निकले जाने के डर से जाति भ्रष्ट पुत्र वधु का त्याग करना पड़ा। इसके बाद नवकुमार की अपनी पत्नी के साथ मुलाकात न हो सकी। कुटुंबियों द्वारा छोड़े जाने तथा जाति से निकाले जाने के बाद राम गोविंद घोष अधिक दिनों तक बंगाल में टिक ना सके। कुछ तो इस कारणवश और कुछ राज दरबार में उच्च पद पर आसीन होने के लोभ से वह दिल्ली के महल में जाकर रहने लगे।
धर्मांतर ग्रहण करने पर उन्होंने सपरिवार मुस्लिम नाम धारण कर लिया था। राजमहल चले जाने के बाद से ससुर या पत्नी की कोई भी खबर नवकुमार को न लगी। जाने का कोई साधन और आवश्यकता भी न थी। इसके बाद विरागवश नवकुमार ने फिर अपनी शादी न की। इसीलिए कहता हूँ कि नवकुमार की एक भी शादी नहीं हुई। पुजारिन यह सब जानती न थी। उन्होंने मन में सोचा कि कुलीन की दो शादियों में हर्ज ही क्या है। उन्होंने प्रकट रूप में कहा, आपसे एक बात पूछने के लिए आई थी और वह बात यह है कि जिस कन्या ने आपकी प्राण रक्षा की है, उसने दूसरे के कल्याण के लिए अपने प्राण संकट में डाले हैं। जिस महापुरुष के पास अब तक यह पाली गई है, वह बड़े भयंकर स्वभाव का है। उसके पास फिर लौटकर जाने में जो दशा आपकी हुई थी, वही दशा इसकी होगी। इसके उत्तर का कोई उपाय क्या आप निकाल सकते हैं? नवकुमार उठकर बैठ गए। बोले, मैं भी ऐसी ही आशंका कर रहा था। आप सब कुछ जानती हैं, इसका कोई उपाय कीजिए। मेरे प्राण देने से भी यदि कोई उपकार हो सके तो उस पर भी राजी हूँ। मैं तो यही विचार करता हूँ कि मैं उस नरहंता के पास स्वयं चला जाऊँ तो शायद इसके प्राण की रक्षा हो जाए। पुजारी ने हंसकर कहा, तुम पागल हो रहे हो, इससे क्या फायदा होगा? तुम्हारा प्राणनाश तो होगा ही, साथ ही यह बेचारी भी उसके क्रोध से नहीं बचेगी। इसका केवल एक ही उपाय है। कैसा उपाय? आपके साथ इसका पलायन। लेकिन यह कठिन है। हमारे यहाँ रहने पर तो एक दिन में ही तुम लोग फिर पकड़ लिए जाओगे। इस देवालय में उस महापुरुष का आना जाना प्रायः हुआ करता है। अतः Kapal kundala के भाग्य में अशुभ ही दिखाई पड़ता है। नवकुमार ने आग्रह के साथ पूछा, मेरे साथ भागने में कठिनाई क्या है? यह किसकी कन्या है, किस कुल में इसका जन्म है, यह आप कुछ भी नहीं जानते। किसकी पत्नी है, किस चरित्र की है, यह भी नहीं जानते। फिर क्या आप इसे संगिनी बनाएंगे? संगिनी बनाकर ले जाने पर भी क्या आप इसे अपने घर में स्थान देंगे? और यदि आपने स्थान न दिया तो यह अनाथा कहाँ जाएगी? नवकुमार ने थोड़ा विचार करने के बाद कहा, मेरे प्राणों की रक्षा करने वाली के लिए ऐसा कोई कार्य नहीं जिसे मैं ना कर सकूं। यह मेरे परिवार के साथ रह सकेंगी। ठीक है, लेकिन जब आपके आत्मीय स्वजन पूछेंगे कि यह किसकी स्त्री है तो आप क्या उत्तर देंगे? नवकुमार ने चिंता करके कहा, आप ही इसका परिचय मुझे बता दें। आप जो कहेंगी मैं वही कहूंगा। अच्छा, लेकिन इस लंबी राह में कोई पंद्रह दिनों तक एक दूसरे की बिना सहायता के कैसे रहोगे? लोग देख सुनकर क्या कहेंगे? फिर संबंधियों से क्या कहोगे? इधर मैं भी इस कन्या को पुत्री कह चुकी हूं। मैं भी एक अज्ञात युवक के साथ परदेश कैसे जाने दे सकती हूं? बीच की दलाल दलाली में कम नहीं है।
नवकुमार ने कहा, आप भी साथ चलिए। मैं साथ जाऊँगी तो भवानी की पूजा कौन करेगा? नवकुमार ने थोड़ा गुस्सा होकर कहा, तो क्या आप कोई उपाय नहीं कर सकती? उपाय केवल एक है, लेकिन वह भी आपकी उदारता पर निर्भर करता है। वह क्या है? मैं किस बात में अस्वीकृत हूँ? क्या उपाय है, बताइए। सुनिए, यह ब्राह्मण कन्या है, इसका हाल मैं अच्छी तरह जानती हूँ। यह कन्या बाल्यकाल में अपहृत होकर ले जाई जा रही थी और जहाज टूट जाने के कारण इसी समुद्र तट पर छोड़ दी गई। वह सब हाल बाद में आपको उस कन्या से ही मालूम हो जाएगा। इसके बाद kapalik ने इसे अपनी सिद्धि का साधन बनाकर इसकी देखभाल की। शीघ्र ही वह अपना प्रयोजन सिद्ध करता। वह अभी तक अविवाहित है और साथ ही चरित्र में पवित्र है। आप इसके साथ शादी कर लें, कोई कुछ भी इस प्रकार कह न सकेगा। मैं यथाशास्त्र विवाह कार्य पूरा करा दूँगी। नवकुमार शैया से उठ खड़े हुए। वह तेजी से उस कमरे में इधर उधर घूमने लगे। उन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया। पुजारिन ने थोड़ी देर बाद फिर कहा, आप इस समय सोएँ, मैं कल बड़े तड़के जगा दूँगी। यदि इच्छा होगी अकेले चले जाइएगा, मैं आपको मेदिनीपुर की राह पर छोड़ आऊंगी।